हेलो गाइस, आपका स्वागत है आपके चैनल rpgbeast के एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ऑफर के बारे में बताऊंगा जहां पे आप अगर 21 का Recharge करेंगे तो आपको एक और 21 का Recharge फ्री में मिलेगा और आप इस ऑफर को अनलिमिटेड टाइम ले पाएंगे। मतलब आप जितने बार 21 का जो डेटा एड ऑन का Recharge होता है आप करेंगे उतने बार आपको और एक 21 का डेटा एड ऑन का Recharge फ्री में मिल जाएगा। आप अगर एयरटेल we आई में 48 या फिर 49 का Recharge करते हैं तो आपको हर एक 48 या फिर 49 के Recharge पे 25 रुपीज़ का कैशबैक मिल जाएगा। और आप अगर 600 रुपीज़ वाला जियो का अनलिमिटेड प्लान Recharge करना चाहते हैं तो आप वो सिर्फ 400 रुपये में कर पाएंगे। और इस ऑफर को अप्लाई करने के लिए चाहिए सिर्फ एक मोबाइल नंबर जो कि आप सबके पास होगा ही। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखिएगा क्योंकि आपको इस वीडियो में मज़ा आने वाला है। तो फर्स्टली कुछ दिन पहले मैंने अमेज़न की तरफ से आने वाला एक ऑफ़र के बारे में बताया था जहां पे आप अगर अमेज़न में एक न्यू अकाउंट बनाते हो तो आपको 100% कैशबैक अप टू 25 का एक Recharge वाला ऑफर मिलता है। तो आप लोगों ने अगर वो वाला ऑफर लिया होगा और आपको कैशबैक भी मिला होगा, उसके बाद आपने उस कैशबैक को यूज़ कर लिया, तो आप लोग थोड़ा वेट कीजिए। जिन लोगों ने भी वो वाला ऑफर अप्लाई नहीं किया होगा वो लोग क्या करना, आपके पास कोई सा भी ऐसा नंबर तो होगा ही जिसमें आपने अमेज़न अकाउंट नहीं बनाया होगा, तो आप उस नंबर से अमेज़न में जाके एक न्यू अकाउंट बना लीजिए। और जिन लोगों ने पहले ही नया अकाउंट बना के उस ऑफ़र को लूट लिया है, या फिर आपके पास अगर कोई सा कोई भी ऐसा मोबाइल नंबर नहीं है जिसमें आपने अमेज़न अकाउंट नहीं बनाया हो, तो आप थोड़ा वेट कीजिए, मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा कि आपको क्या करना है। और जिन लोगों के पास ऐसा एक नंबर है जिसमें उन्होंने अमेज़न अकाउंट नहीं बनाया होगा, वो लोग क्या करना, अमेज़न ऐप को डाउनलोड करके उसको ओपन करना, फिर लैंग्वेज सेलेक्ट करना, फिर नीचे क्रिएट ए न्यू अकाउंट पे क्लिक करना। उसके बाद आपको साइन अप करना है अपना नाम, मोबाइल नंबर और एक पासवर्ड देके। तो अपना नाम दे देना, कोई सा भी मोबाइल नंबर दे देना अपना जो जिसमें आपने अमेज़न नहीं अकाउंट नहीं बनाया होगा, और एक कोई सा भी पासवर्ड सेट करके नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना। फिर आपके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा तो आप ओटीपी डाल देना। आपका अगर वो नंबर किसी दूसरे फ़ोन में भी हो तब भी कोई दिक्कत नहीं, आप ओटीपी मैनुअली भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको कुछ ऐसा पेज करेगा तो आप यहाँ पे कंटिन्यू शॉपिंग पे क्लिक कर देना। फिर आपका मेन पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप रिवार्ड्स वाले सेक्शन में जाना, वहाँ पे आपको एक ऑफर शो कर जाएगा 100% कैशबैक अप टू 25, तो आप इसको कलेक्ट कर लेना। उसके बाद आप थ्री लाइन्स पे जाके अमेज़न पे में जाना, फिर यहाँ पे आपको एक Recharge वाला ऑप्शन दिखता है, मतलब मोबाइल Recharge वाला, तो आप उस पर क्लिक करना। उस अब अपना कोई सा भी एक नंबर देखिए अपने मुताबिक Recharge कर लेना। आप अगर 20 का Recharge करते हैं तो आपको 20 का कैशबैक मिलेगा, आप अगर 21 वाला डेटा एड ऑन का Recharge करते हैं आपको 21 का कैशबैक मिलेगा, और आप अगर 49 या फिर उससे ज़्यादा जो भी Recharge करेंगे आपको 25 का कैशबैक मिलेगा। तो मैं तो अपने Jio Number पे 20 रुपीज़ का Recharge कर रहा हूँ, जिसमें मुझे 14.95 का Talktime Balance मिलता है।
आपको जो भी चाहिए आप अपने मुताबिक Recharge कर लेना। आपको Recharge कैसे करना है, आप अपना नंबर और फिर ऑपरेटर सेलेक्ट करके अमाउंट सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना। उसके बाद आपको कुछ ऐसा पेज शो करेगा जहाँ पे आपको यूपीआई और यूपीआई सेलेक्ट करना है। फिर आप राइट साइड अदर ओएस पे सिलेक्ट करना, तो आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी डालने का जगह आ जाएगा। तो आप अपना यूपीआई आईडी डाल के वेरीफाई पे क्लिक करना। और फर्स्ट टाइम Recharge करने पे आपको कुछ एड्रेस सेलेक्ट करना होता है, तो आप मेरी तरह कोई सा भी एड्रेस सेलेक्ट कर लेना, कोई सा भी, मतलब आप कोई सा भी नंबर देके कोई सा भी लिख देना। फिर आप यूज़ दिस एड्रेस पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देना। उसके बाद आपको एक और बार एड्रेस सेलेक्ट करना होता है, फिर आप यहाँ पर भी सेम कोई सा भी एड्रेस सेलेक्ट करके नेक्स्ट करना। फिर आप यहाँ पे प्लेस योर ऑर्डर पे क्लिक करना। फिर आपने जो भी यूपीआई आईडी डाला होगा उसमें आपका यूपीआई रिक्वेस्ट चलेगा। फिर आप पेमेंट कंप्लीट कर देना, तो आपका Recharge कंप्लीट हो जाएगा। और Recharge कंप्लीट होते ही आपने जो भी अमाउंट का Recharge किया होगा उसके मुताबिक आपको कैशबैक मिल जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं मैंने 20 का Recharge किया था और मुझे 20 रुपये का कैशबैक मिल गया है। फिर आप क्या करना, फिर मोबाइल Recharge में आप फिर से जाना, आपको जो कैशबैक मिला उससे आप एक और बार Recharge कर लेना। इसीलिए मैंने बताया आप अगर एक बार 21 का Recharge करेंगे आपको सेकंड टाइम 21 का Recharge फ्री में मिल जाएगा। आप जब सेकंड टाइम Recharge करने जाएंगे तो आपको स्वाइप करके पेमेंट करना होगा। जब भी आप वॉलेट से पेमेंट करते हैं आपको स्वाइप करके पेमेंट करना होता है, तो आप पेमेंट कर देना। तो आपका एक बार आपने पैसा एक बार दिया लेकिन आपका दो बार Recharge कंप्लीट हो गया। तो इसी ऑफ़र को हम लोग एक ही नंबर से अनलिमिटेड टाइम यूज़ करेंगे। वो कैसे मैं बता रहा हूँ, उससे पहले मैं बता दूँ, आप जिस भी अमेज़न अकाउंट से ये वाला ऑफ़र अनलिमिटेड टाइम यूज़ करेंगे वो अमेज़न अकाउंट आपका मेन अकाउंट नहीं होना चाहिए। मतलब उस अमेज़न अकाउंट पे आपने बैंक लिंक करके रखा है या फिर उस अमेज़न अकाउंट पे आपको ऑफर्स मिलते हैं, तो आप उस अमेज़न अकाउंट में ये वाला ऑफ़र नहीं लेना। आपके घर में कोई सा भी तो एक ऐसा नंबर होगा ही जिसमें आपने अमेज़न अकाउंट नहीं बनाया होगा, या फिर जिस, जिस नंबर पे आपको अमेज़न में कोई ऑफर्स वॉफर्स नहीं मिलते, आप उसी अकाउंट में इसको ट्राई करना। तो अब आपको क्या करना है, आप सब लोग सुनिए, मतलब जिन लोगों ने पहले भी अमेज़न का ये वाला ऑफ़र लिया होगा वो लोग भी, और जिन्होंने बताया कि उनके पास ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जिसमें वो लोग नया सा अमेज़न अकाउंट बना पाएंगे वो लोग भी। अब आपको क्या करना है, आपको अपने अमेज़न का डेटा क्लियर कर देना है। आप अपने अमेज़न ऐप में ऐप इन्फो में जाना, फिर स्टोरेज ऑप्शन में जाना, फिर क्लियर डेटा करके क्लियर कर देना। उसके बाद आप अमेज़न ऐप को ओपन करना, फिर लैंग्वेज सेलेक्ट करना, फिर से आप क्रिएट ए न्यू अकाउंट पे क्लिक करना। लेकिन इस बार आपको मेन चीज़ ध्यान में रखना है कि आप जो अपना नाम देंगे, पहले बार आपने जो नाम दिया उससे कुछ अलग देंगे। जैसा आप देख सकते हैं मैंने कुछ भी लिख दिया, ऐसे ही आप भी कोई सा भी एक नाम लिख देना। मोबाइल नंबर आप सेम दे देना, पहले बार आपने जिस नंबर से लूटा होगा सेम वही नंबर दे देना। फिर वेरीफाई पे क्लिक करना। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन दिखेगा create account with this mobile number, आप एकदम नीचे वाला उस ऑप्शन पर क्लिक करना। उस पर क्लिक करने के बाद आपको एक पॉपअप आएगा, तो क्रिएट ए न्यू अकाउंट पर आप क्लिक कर देना। उसके बाद नंबर पर एक ओटीपी जाएगा और आपका अकाउंट बन जाएगा। अकाउंट बन जाने के बाद आप फिर से रिवार्ड वाले ऑप्शन में जाना और आपको अगर फिर से 100% बैक अप टू 25 वाला ऑफर वहाँ पे दिखता है तो आप फिर से कलेक्ट नाउ पे क्लिक करके आप जो सेम प्रोसेस किया था आपने सेम वही प्रोसेस करके आप फिर से वो Recharge का लाभ ले लेना। लेकिन जब आप सेकंड टाइम जाएंगे तो आपको शायद से ये वाला ऑफर वहाँ पे नहीं दिखेगा। तो यहीं पे trick है, आपको क्या करना होगा मैं बता रहा हूँ।
आप थ्री लाइन्स पे जाना, फिर अमेज़न पे में जाना, तो यहाँ पे आपको अमेज़न पे बैलेंस सेटअप करने का एक ऑप्शन दिखता है। आप सेटअप पे क्लिक करना, फिर आपको एक केवाईसी करना आता है, तो आपको यहाँ पे फेक केवाईसी करना है। मतलब आप क्या करना, वोटर आईडी डिटेल्स कोई सा भी एक, जैसे मैं दे रहा हूँ फेक, देख सकते हैं वाई बी एल, फिर सात कोई सा भी डिजिट, आप भी वैसे ही वाई बी एल लिख के सात कोई सा भी आपके मन का एक डिजिट लिख देना, तो आपका मिनिमम केवाईसी हो जाएगा। उसके बाद आपको आप जितने का भी Recharge करेंगे, मतलब मैं जैसे ट्वेंटी रुपीज़ का कर रहा हूँ, मैं ट्वेंटी रुपीज़ का एड मनी कर रहा हूँ, तो आप अगर ट्वेंटी वन का Recharge कर रहे हैं तो आप ट्वेंटी वन का एड मनी कर लेना। उसके बाद आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है कि आपको जो ये एड मनी वाला पेमेंट करना है वो आप यूपीआई के थ्रू नहीं कर पाएंगे। अमेज़न में कुछ प्रॉब्लम चल रहा है जहाँ पे आप एड मनी वाला पेमेंट आप यूपीआई से नहीं कर सकते। फिर आप क्या करना, आपको यूपीआई नेट बैंकिंग के नीचे ही हाइड अदर पेमेंट ऑप्शन, यहाँ पे आपको शो अदर पेमेंट ऑप्शन करके एक चीज़ लिखा रहेगा, आप उस पर क्लिक करना तो आपको एक कार्ड देने का जगह शो कर जाएगा, तो आप वहाँ पे क्लिक करना। फिर अपना पेटीएम वाला जो आपको कार्ड मिलता है, आपको पेटीएम पेमेंट्स बैंक में आपको एक कार्ड मिलता है, आप उस कार्ड का डिटेल्स देके आप एक बीस रुपये का पेमेंट कर देना। और अगर आपके पास पेटीएम पेमेंट्स बैंक नहीं है तो आपको कोई फिजिकल एटीएम कार्ड तो होगा ही, आप पेमेंट उससे डन कर देना। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है और आपका एड मनी कंप्लीट हो जाता है, आप क्या करना, अपने अमेज़न ऐप को एक बार क्लियर कर देना, जैसे मैंने किया। उसके बाद फिर से अपने अमेज़न ऐप को ओपन करना और अपने रिवार्ड्स वाले सेक्शन में जाना, तो आपको फिर से वो hundred percent cashback up to twenty five वाला ऑफर मिल जाएगा। फिर आप क्या करना, उसको भी कलेक्ट नाउ पे क्लिक करके कलेक्ट कर लेना। फिर मोबाइल Recharge वाले सेक्शन में जाके फिर और एक बार Recharge कर लेना, आप जो भी नंबर पे Recharge करना चाहते हैं। और इस बार आपने तो अपने वॉलेट में ऐड मनी किया ही होगा, जैसे मैंने ट्वेंटी रुपीज़ ऐड मनी किया है तो मैं, मैं मेरे वॉलेट से ही पेमेंट कर देता हूँ, तो मुझे फिर से बीस रुपीज़ का कैशबैक मिल जाएगा। और मुझे जो फिर से बीस रुपये का कैशबैक मिला, मैं फिर से उससे और एक बार Recharge कर लेता हूँ। तो आप देख ही सकते हैं मैंने टोटल फोर्टी रुपीज़ पे किया अमेज़न को और मुझे टोटल में अस्सी रुपये का Recharge कंप्लीट हो गया। अब आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है, आप जब भी इस अकाउंट से Recharge कर लेते हैं और आपको जो कैशबैक मिला उससे भी आप Recharge कर लेते हैं, उसके बाद आपको एक काम करना है, आप अपने अमेज़न के योर अकाउंट सेक्शन में जाना, उसके बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज पेमेंट ऑप्शन करके। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है मैनेज पेमेंट ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करना। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपना कार्ड शो कर जाएगा, तो आपको यहाँ पे आपका कार्ड रिमूव कर देना है। तो आप ये काम ज़रूर से कर लेना, कंफर्म करके रिमूव कर देना। उसके बाद आप फिर से अमेज़न को क्लियर डेटा कर देना, फिर अमेज़न ऐप को ओपन करना, क्रिएट ए न्यू अकाउंट पे क्लिक करना। फिर आपने जो प्रीवियसली नाम दिया था, मतलब नाम कुछ अलग सा डाल देना, डी एच ए एफ जो भी डालना है कोई सा भी डाल देना। नंबर आप फिर से सेम वाला देना, पासवर्ड भी आप सेम देख सकते हैं, न्यू भी देख सकते हैं, आपका मर्जी। फिर आप फिर से साइन अप पे क्लिक करना, फिर आपको सेम वही प्रोसेस पे न्यूली एक अकाउंट बना लेना है और फिर आपको रिवॉर्ड्स वाले ऑप्शन में जाके देखना है कि आपको ऑफ़र मिला है कि नहीं। आपको अगर वो ऑफ़र मिलता है तो आप डायरेक्टली यूपीआई के थ्रू Recharge कर सकते हैं और आपको कैशबैक मिल जाएगा। और अगर आपको वो ऑफ़र वहाँ पे शो नहीं करता तो आप फिर से अमेज़न पे वाले सेक्शन में जाके आप सेटअप कर लेना, एक फेक सा केवाईसी कर लेना, तो आप फिर ट्वेंटी रुपीज़ का ऐड मनी कर लेना या फिर ट्वेंटी वन का, आप जितना भी करना चाहे। उसके बाद फिर आप रिवॉर्ड्स वाले सेक्शन में जाना तो आपको hundred percent cashback up to twenty five वो वाला ऑफ़र फिर से मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने एक और बार फेक केवाईसी करके बीस रुपये ऐड मनी किया तो मुझे फिर से वो वाला ऑफ़र मिल गया। तो मैं इसे भी कलेक्ट कर लेता हूँ और फिर से Recharge करके और एक ट्वेंटी रुपीज़ का फ्री का Recharge ले लेता हूँ। तो आप इसी ऑफ़र के थ्रू जितने बार भी इक्कीस का Recharge करेंगे आपको उतने बार इक्कीस का और एक का और एक Recharge फ्री में मिल जाएगा। लेकिन आप जिस भी कार्ड से पेमेंट करेंगे ऐड मनी वाला, आप उस कार्ड को अकाउंट सेक्शन में जाकर रिमूव करना मत भूलिएगा। आप ज़रूर से वो रिमूव वाला काम कर दीजिएगा। अब मैं आपको बता दूं कि आप 600 का Recharge 400 में कैसे कर पाएंगे। तो पहले तो मैं उनको बता दूं जिनको इसके बारे में पता नहीं है कि आप जियो के Talktime Balance है उसका अनलिमिटेड प्लान Recharge कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं बीस रुपये पे टॉक टाइम मिलता है 14.95, मतलब मैंने जो भी बीस रुपये का Recharge मैं कर रहा था अभी तक, तो मुझे हर बार 14.95 करके मेरे जियो के वॉलेट में वो ऐड हो रहा था। आप अगर इस ऑफ़र में फिफ्टी रुपीज़ का Recharge करते हैं अपने जियो में तो आपको thirty nine point three seven का Talktime Balance मिलेगा और आपको अमेज़न में ट्वेंटी फाइव का कैशबैक मिलेगा हर बार। अब मैं आपको बता दूं आप इस ऑफ़र से छः सौ रुपये का Recharge कैसे चार सौ रुपये में कर पाएंगे। तो इस ऑफ़र को अगर मैं एक बार लेता हूं तो मुझे बीस रुपये पेमेंट करना होता है और मुझे दो बार बीस रुपये का Recharge मिलता है। तो मैं आपको दिखा देता हूं मुझे कितने का Talktime Balance मिलता है। एक बार बीस रुपये का Recharge करने पे आपको 14.95 का Talktime Balance मिलता है और मुझे दो बार मिल रहा है, मतलब मुझे 29.9 मतलब लगभग थर्टी रुपीज़ का Talktime Balance मिल रहा है। तो मुझे एक बार में लगभग तीस रुपये का Talktime Balance मिल रहा है। तो मैं इस ऑफ़र को अगर ट्वेंटी टाइम्स अप्लाई करूं तो मेरा Talktime Balance छः सौ रुपये हो जाएगा, जिससे मैं 599 वाला जियो का अनलिमिटेड प्लान Recharge कर पाऊँगा। और एक बार में मेरा पैसा जा रहा है बीस रुपये और मैं इसे अगर ट्वेंटी टाइम्स करूं तो मेरा पैसा जाएगा चार सौ रुपये, मतलब मेरा जो छः सौ रुपये का Recharge है वो सिर्फ चार सौ रुपये में ही हो जाएगा। और आप अगर ट्वेंटी टाइम्स नहीं कर पाएंगे तो आप फाइव टाइम्स तो कर ही सकते हैं। फाइव टाइम्स अगर आप इस ऑफ़र को अप्लाई करेंगे तो आपको डेढ़ सौ रुपये का Talktime Balance मिल जाएगा आपके Jio Number पे। और फाइव टाइम्स करने के लिए आपको पेमेंट कितना करना हो रहा है, सौ रुपीज़, मतलब आपको पचास रुपीज़ का फ़ायदा हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि आप जियो के Talktime Balance से Recharge कैसे करेंगे, तो वो भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। आप पहले तो क्या करना, माई जियो एप्लीकेशन आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आप अपने Jio Number से उसमें लॉगिन कर लेना। लॉगिन कर लेने के बाद आप ऊपर यहाँ पे मोबाइल वाले ऑप्शन में जाना, तो आपको यहाँ पे नीचे राइट साइड यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो आपको Talktime Balance करके लिखा रहेगा। मैंने इस ऑफर से आप देख सकते हैं मेरे इस नंबर पे छः सौ रुपये का बैलेंस कर लिया और मैंने सिर्फ चार सौ रुपये में ही कर लिया है। अब मैं आपको इस बैलेंस से Recharge भी करके दिखा देता हूँ। आप थोड़ा ऊपर देखना तो आपको एक Recharge वाला ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप उस पर क्लिक करना।
उसके बाद आपको सारे प्लान्स शो कर जाएंगे, तो आपको जो भी प्लान का Recharge करना है आप वही कर सकते हैं। मतलब आप, आप मैंने जैसे 602 रुपये का Talktime Balance कर लिया है, तो आप 602 से नीचे का ही मतलब कोई सा भी Recharge कर सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि आप 650 का अगर कोई प्लान हो तो आप 602 रुपये आपके वॉलेट से काट काट के बाकी का जो पेमेंट है आप किसी और पेमेंट मेथड से कर देंगे, ऐसा आप नहीं कर सकते। मतलब आपके पास Talktime Balance में जितना बैलेंस है आप उससे नीचे का कोई सा भी Recharge कर सकते हैं। जैसे मेरे पास 602 रुपये हैं तो मैं 599 का Recharge कर सकता हूँ, या फिर 602 से नीचे जो कोई भी प्लान है मैं कोई सा भी एक Recharge कर सकता हूँ। तो मुझे तो 599 वाला प्लान चाहिए, तो मैं यहाँ पे बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। आप भी जो, जो भी Recharge करना होगा आपको, आप उस पर क्लिक करना। उसके बाद आपको यहाँ पे पेमेंट पेज पे एक ऑप्शन दिख जाएगा यूज़ योर अकाउंट बैलेंस, तो आप यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक कर देना, तो आपका Recharge आपके वॉलेट के बैलेंस से पेमेंट हो जाएगा और तुरंत आपका Recharge भी सक्सेसफुल हो जाएगा। और अगर आपके मोबाइल नंबर पे ऑलरेडी कोई सा एक प्लान एक्टिव है, जैसे आप देख सकते हैं मेरा 199 वाला प्लान अगस्त 1 तक एक्टिव है, तो आपने जो अभी Recharge किया, जैसे मैंने 599 का Recharge किया, वो इनएक्टिव फॉर्म में चला जाएगा। और जब भी मेरा ये 199 वाला Recharge ख़त्म होगा, जो कि अगस्त 1 को होगा, तभी मेरा ये 599 वाला Recharge एक्टिवेट हो जाएगा और मुझे इस प्लान के मुताबिक जो भी चीज़ें मिलना था वो मुझे मिल जाएंगे। तो इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता ही है। और मैं आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए, ताकि सब लोगों को इस Recharge लूट ऑफ़र के बारे में पता चल जाए और सब लोग इस ऑफ़र का थोड़ा बहुत फ़ायदा उठा पाए। लास्टली, चैनल पर अगर न्यू हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं इस चैनल पे लाता रहता हूँ। अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.